नमस्का दोस्तो दवा जानकरी में आपका बहुत सागत है दोस्तो इस वीडियो में आज हम लग डिसकस करने बालो सुमीट 500 टैबलेट के बार में वीडियो में जानेंगे जो टैबलेट है सुमीट 500 कौन सी कुमपणी का ब्रेंड है इसका पैकिंग, प्राइज, सॉल्ट किस मातरा में यूज किया गया है और पहुत इनपोर्टेंट दोस्तो कौन सी बीमारी के लिए जानकरें आपसे ना छूटे उससे पहले आपने हमारी यूट्यूब चैनल दवाजानकरे को सबसेर कर लिए तो बहुत बहुत थाएंकिवों, अगर नहीं के तो दोस्तों तुरन् वीडियो देखने के लिए चलिए दोस्तों सुरू करते हों मार्गेट में जो सुमीट 500 टैबलाट आता है दोस्तों इंटरलाप का आता है जिसका एक बॉक्स में पैकिंग है 10 इंटो 10 इस्टीब का और एक इस्टी में 10 गोली रहता है जिसका परेज आपको दोस्तों मेड़ फॉर्मिन ये एक एंटी डाविडिस दवा है जो कि हमारे बॉड़ी में ब्लाड में जो सुगर का लेवल है उसको गंडूल करने के लिए इस दवा को प्रोई में लाए जाता है इसका यूज के बार में बात को दोस्तों मुख्य रूप से मेड़ फॉर्मिन का प्रयोग मुख्य तरस्य टाइप टू डाइपडिस मेल्टेंस को टीटमेंट करने के लिए किया जाता है दोस्तों इसका जो लक्सन है आपको बार बार पिसाब आ सकता है भूग बहुत ही ज़्यादा लग सकता है ठकावड महसूस य घाव हो जाए तो इंफेक्शन घाव जल्दी से नहीं सुकता है इस सेविटेव लक्सन आपको इंटिगेट करता है दोस्तों टाइप 2 डाइपडिस का तो इस बीमारी को टीटमेंट करने के लिए डॉक्टर यह सुमिट 500 टाबलेट पेसेंट को देता है दोस्तों इनका अ कि जो इंसुलेशन का अक्टिवेटर भी बढ़ा देता है और बोडी में जो लिवार में जो सुगर का पोड़क्शन है उसको बंद करके यह सरीर में काम करते दोस्तों तो यह था दोस्तों इसका यूज का फूरी जानकारी दोस्तों इसके बाद आप जान ले तो इसका डूसेज रहता है सुबा साम एक गोली 500 मिली घ्रम का का एक गोली दिया जाता है आप खाना खाने से बाद या पहले तक टाइम भी आप यूज कर सकतों इसका मेकसिमाम जो इसका डूसेज रहता है दोस्तों इस टैबलेट को जरू दोस्तों यदि किसी प्रिग्नेंस्यु प्राइब्लेटों चुछ ब्राइब्स ये और इन के अलावा और कुछ भी दिखा जिए तो दोस्तो तुरंदी इस दबाक को सेबन को इस्टोप करके आपने डॉक्टर को संपर किजिए जैसे आपको फार्दा टीटमेंट मिले तो दोस्तो ये था सुमीड 500 या मेड़ फॉर्बिन टैबलेट का फुल रिवियू उमीद करतो दोस्तो वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए हमारे चनल को सब्सकर कर लेजी इसी तरह के और वीडियो देखने लिए थैंक्यू फर वाचिंग